पंजाब का गुर्दास पुराज आतंकी हमले से दहल गया पाकिस्तान सीमा के ओर से आए कुछ आतंकियों ने एक थाने पर धावा बोल दिया आतंकियों ने पहले एक कार लूटी फिर एक यातरी बस पर फाइरिंग की और फिर वो एक थाने में घुश गये और वहां से ही दि यारा लोगों की हुई मौण, आतंकियों के हमले में पाँच पुलस कर्मियों सहित आठ लोग मारे गए, हमले के बाद भारत पाक श्रंकला पर संकट के बादल, गुर्दास पूर में घुसे सेना की वर्दी पहने, आतंकियों ने थाने पर कबजा करने से पहले एक यातरी बस पर हमला किया था और फिर वो आकर थाने में चिप गए यहां भी आतंकियों ने अंधा धुंत फायरिंग की जिस से पूरे इलाके में दहशत फैल गई थी आतंकी सुभए तकरीबन पांच बचकर 30 मिनिट पर पठान कोट के रास्ते गुर्दासपूर में दाखिल हुए थ यहां उन्होंने एक धाबे से मारूती 800 कार लूट ली इसके बाद आतंकियोंने जम्मू जा रही रोडवेस की बस पर फायरिंग की जिसमें एक शक्स की मौत हो गई थोड़ी दिर बाद आतंकियोंने दीनानगर पुलिस थाने पर हमला बोल दिया जिसमें एक पुलिस वाल शहीद हो गया वहीं अमरत सर पठान कोट रेलवे ट्रैक पर पांच जिंदा बम मिलने से संसनी फैल गई आतंकियोंने सरक्ट के जरिये बम को पट्रियों से बान रखा था रेलवे ट्रैक उड़ाकर बड़े धमाकि से ज्यादा से ज्यादा नुकसान की साज़िश भी आतंकियों द्वारा रची गई थी चश्मदीदों के मुताबिक इस हमले में एक महला आतंकी भी शामिल थी बैरहाल दिन भर चली मुटभेड के बाद सुरक्षा बलू ने थाने में घुसे तीनों आतंकियों को मार गिराया और पुलिस ने थाने पर कबजा ले लिया इस हमले में स्पी बलजीद सिंग शहीद हो गए वही साथ अन्य लोगों की भी मौत हो गई पंजाब पर हमले की गूँच संसद में भी सुनाई दी विपक्षनिस सरकार से तुरंट इस मुद्दे पर चर्चा की मांग की इससे पहले संसद भवन में बैठक कर पीएम ने पंजाब हमले के हालात का जायजा लिया वहीं ग्रह मंत्राले ने भी हमले के मर्दे नजर उच्छ स्तरिय बैठक की ग्रह मंत्री राजनात ने सरहत पार से हो रहे आतं की हमले पर पाक को चेतावनी देते हुए कहा कि हम पहले हमले नहीं करते मगर हम पर हमला होगा तो हम करारा जवाब देंगे पंजाब में आतं की हमले के बाद राजधानी दिली समेथ पूरे देश में समवेदनशील जगों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है कई राजियों के अलग-अलग शहरों में कड़ी सुरक्षा जाच होने लगी कई जगों पर डॉग स्क्वाड भी पुलिस के साथ मौजूद था इस हमले के बाद लगातार चौतरफा इसकी निंदा की जा रही है वहीं इस हमले के चलते भारत पाकिस्तान की श्रंखला पर संकट के बादल मंडराने लगे है BCCI सचिप अनुराक ठाकुर ने कहा है कि हमले में जब लोग मारे जा रहे हैं तो क्रिकेट श्रंखला प्राथमिकता नहीं है Bureau Report, DLive News